हर्याना के पूर्व बुख्यमंतरी मनोहलाल खटर और बजूदा केंद्रिय मंतरी मनोहलाल खटर ही वो शक्स थे जो तक्रिमाद दो सत्ता के दो सुटर कारिकाल पूरे की लेकिन छे मैने के लगभग समय बागी रह गया था और चेहरा बदल दिया गया था जैसा अभी सुर् मनोहलाल खटर भी वोटिंग करने पहुंचे है इस वक्त आप स्क्रीन पर देख रहे हैं और इससे पहले जो तस्वीर हमने दिखाई थी काफी मनमोहक तस्वीर थी जब रोतक से आप देख रहे थे कि बड़ी संचा में महिलाएं भी पहुंची भी थी महाँ पर हाला कि से पहले वोट कास्ट किया है पूर मुखे मंतरी हर्यान के मनोहलाल खटर वहाँ पर मीडिया का भी जमावणा है हुजूम वहाँ पर आप देख पा रहे हैं पूर मुखे मंतरी मनोहलाल खटर इस चेहरे के इर्दगिर्द भी बहुत चुनाव रहा उथल पुथल रही कॉं जाल वहां पर क्योंकि मीडिया का हुजूम है वहारी जमावणा है सुनाते क्या कह रहें इस वक्त मनोराल खटर क्योंकि मेरा सब प्रदेश वासियों से अपना वोट आल करके और कामकाज वाले जो लोग है करनाल को एकर आप क्या करेंगे हैं कि नजर हॉट सीट पर बनी हुई है करनाल सीट बहुत अच्छी कंफिड़ेबल सीट है लगातार मैं आज यहां का रहें कोगतीन चुनावत उस्वें में लड़ा हूँ करनाल की स्थी है करनाल के अबलके पूरी लोग सभा की हम नौकी दो विजान सभा की सिटेंगे आप बाटी कि लुग अनंद हमारे बहुत अच्छे कारकरता है और जरूर उनको उसे योग में आप अस्वस्ताइए कोई कोई कोशच नहीं है मैंने तो अपनी का उफर दी हुई है कि कोई भी आता उसके लिए यानि दौर खुला है और भाई जहां तक अशुकत अवर का विशह है अब यह आयराम गयराम की जो लुकोक्ती है वो उन्होंने भाला के बहुत समय से रुकी हुई थी उन्होंने इस पो फिर उजागर किया है और यह जो कुछ किया है इसकी पीछे की कहानी क्या है अनुमान लगाया जा सकते हैं सब्सक्राइब को सब्सक्राइब को सब्सक्राइब कर रहे हैं और यह जनता के मन में क्या है यह बात सब जानते हैं आप जानते हैं हम जानते हैं जिनता भी जानती है आठ तरीकों सैंकल तक दोपैर तक ही इसका सारा प्रिणाम सामने निकलेगा तो अब बताले हैं इसका मतलब हरियाना के नौजवानों को मशेकी और धकेलने का काम उनकी पूरी प्लैनिंग है और इस प्रकार की प्लैनिंग को अमरी देश की अफरदेश की जनता समझती है जैसे नौकरियां बेचने की बात खुले रूप समने कह दी है हम तो मिनापर्ची मिनाखर्ची के अपनी बात लगातार कह रहे हैं आगे भी रहेगी और गाहों के लोगों के सिर्चड़ पर सिर्चड़ के ये जादू बोल रहा है लेकिन वो बाज नहीं आये है जैसे पहले करते थे वैसे नौकरियों को बेचने का काम आज भी उकरने के लिए तो या रहे हैं कि हमाएंगे तो नौकरी बेचेंगे लेकिन पहली अगली बात ही है कि ना नोमन तेल होगा ना रादा राचे की उनको आने का कोई विशह नहीं है इस बार मैं समझता हूँ जो पहली बार 14 का जो हमारा रिजल्ट था उससे भी ज़्यादा बढ़तर के आएगी और मैं समझता हूँ पटास जाना जीके मरे आएगी बार बतने हूँ